दोस्तों अगर आप पिछले कुछ हफ्तों में बांगलादेशी मीडिया को टटोले, वहां के इंटलेक्ट्टुल्स को टटोले, यहां तक कि वो लोग जो की अभी जो केरटेकर गवर्जमेंट है, उसमें जो एडवाइजर वगेरा का भी रोल ने बार है, उनमें से भी अब दोस्तों इस प्रकार की बाद बंगलादेश में फैल रही है, लेकिन यहां पर एक उपेन सीक्रेट, जो सब को मालुम था, अब खुल के पबलिक में इंडियन्स के द्वारा कहा जा रहा है, कहा जा रहा है कि आप आग से खिल रहे हैं, मत भूलिए आपको हमने बनाया था, तो आगे भी आपको आप आज तक बनने के बाद अगर बचे हुए है, क्योंकि आपको हमारा संग्रक्षन मिला है, मत भूलिए आपके दो चिकन्स नेक हैं, वो सब भारत से ही पूर्ण रूप से सराउंडेड हैं, और अगर हमने गरदन मरोड दी, तो बंगलादेश बिखर जाएगा, जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में, क्या है बांगलादेश का भूगोल किस प्रकार से वहाँ पे दो चिकन्स नेक है, एक तो ऐसा चिकन्स नेक है, जो की सिटिंग डख है, जो की बस भारत जब चाहे तब उसको कैप्चर कर सकता है, वहाँ की ड दोस्तों बताएंगे, और यहाँ पर चिकन्स नेक की समस्या बंगलादेश में, काफी जादा उबर के आ रही है, कारण है बंगलादेश में एक बहानक radicalism हुआ है, और उसको बंगलादेश अब सोच रहा है, क्या ही उमीद करेंगे, जब भारत में रहने वाले लोग इस प और जेल के ही चक्कर में पड़े हुए हैं, जब उन्होंने क्या कह दिया था कि एजिटेट करो, चिकन स्नेक का काम करो, और आइसोलेट कर दो असमको भारत से, दोस्तों इस प्रकार के लोग तो भारत में ही रह रहे हैं, जो कि इस प्रकार के बयान को खुल के कहते हैं अब भागे लिखने वाले हैं चिकन स्नेक का, हमी सब सोचने वाले हैं, तो सोच के भारत से, सोच के बागलादेश से बात चीत करो, इस प्रकार की बात इन्होंने कहिए, आप देख सकते हैं, जमुना टीवी का ये नियूज है, ये क्या बागलाद में लिखा है, आपको मै हो गया हो, चिकन स्नेक भारत का सिली गुरी कोरिडोर को अभी अभी बनाओ, उनको ऐसा लग रहा है, लेकिन यहाँ पर अन्य लोगों ने भी सोचल मीडिया पर बांगलादेश को बड़े अच्छे से मज़ा चकाया है, उन्होंने का मत भूलो, तुमारे पास भी एक चिकन स्नेक है, और इतना नैरो चिकन स्नेक है कि जब चाहें, तब इसको कंट्रोल किया जाया सकता है, तुमारा एक बड़ा हिस्सा भारत के कंट्रोल में आ सकता है, इनका यह कहना था, तो बाकी लोग आगये, एक नहीं साहब, दो चिकन स्नेक हैं, एक पतला वाला और एक मोटा वाला तो आईए आज जरा बंगलादेश के भुगोल को समझते हैं दोनों ही चिकन स्नेक को समझते हैं तहाँ पे हैं तो आप सभी जानते देखिए इसके बारे मैं ज्यादा टाइम स्पेंट नहीं करूंगा आप अब दोस्तों यहाँ पे बांगलादेश नेपाल भुटान तीन देश हैं ट्राइ जंक्षन है और उसके बीच में यह को देखने मिलता है अब यहाँ पे अगर आप देखें तो डार्जलिंग जलपाई गुड़ी और तेराई एरिया जिसके त्रूए गुजरता है और यह बड़ा स्ट्राइजिकली इंपोर्टेंट है क्योंकि एक ब्रिज का काम करता है अब बंगलादेश से अचानक से एक दुस्सा हस हो रहा है वो कह रहा है कि हम तो इसको कंट्रोल कर लेंगे या इसके हाँ पर इंस्टीबिलिटी सेल आएँगे तो आये जरा इस दुस्साहस का जवाब क्या है देया देखते हैं बंगलादेश के दो दो चिकन स्नेक के और पहला जो chicken snack है, वो तो मोटा वाला है और दूसरा वाला तो sitting duck है, वो बस कटने के लिए ही बैटा है, जिस दिन भारत ने सर्मरक्षन छोड़ दिया बंगलादेश का, उस दिन वो कट सकता है, तो पहला सबसे पहला देखते हैं, जो कि भारत के लिए बड़ा important है, ये दोस्तो कितनी है, 80 km है, अब दोस्तो 80 km कहीं लोग कहेंगे काफी लंबा होता है, लेकिन मद भूलिए भारत यहाँ पे दो-दो जगे से इसको control कर रहा है, दोनों तरफ भारत ही है, तो इसलिए आप अगर देखें, तो essentially 40-40 km का ही stretch है, दो तरफ से और जो terrain है, पूरा plain terrain है, यहाँ पर समस्या होती है, बस बरसात के समय, जब बरसात होती है, तो यहाँ फ्लड साते हैं, बर्मपुत्र नदी है, बाकी जब विंटर सा जाएगा, तो यहाँ पर आप देखेंगे, पानी का बाहो भी कम हो जाता है, और उस वक्त यह पूरा का पूरा mechanized infantry के लिए, आर्मरी के बड़ा असानी से यहाँ पर वो armored core अगर आप देखें, बड़ा असानी से यहाँ पर move कर सकते हैं, और इसको बस कुछ दिन में पूरा का पूरा control किया जाया जा सकता है भारत के द्वारा, अब दोस्ते यहाँ की अगर आप बात करें, तो यह रंगपुर division है, रंगपुर division अगर आप देखें, तो control करना तो असान है, in terms of military might, बड़ा असानी से आप इसको ले सकते हैं, 40-40 km दो तरफ से आपको गुसाना है, और आप control कर लेंगे, लेकिन एक बात समझिए, यहाँ पर जो population है, वो अगर आप देखें, तो वो उतना असान नहीं होगा, कारण है, यह पर जो population है, वो बेंगॉली, Islamic population, Muslim population है, जो कि बंगलादेश की identity से खुद को जोड़ के देखता है, तो अगर आप इसको control कर रहे हैं, तो यह तभी हो सकता है, जब आप एक population exchange करवाएंगे, कहींगे कि बंगलादेश से इतने सारे लोग भारत आये हैं, जो कि आपने उनको खदेड के भीजा है, तो इनको हम यहां पे रख रहे हैं, और बाकी जगह पे बंगलादेश में भीजे जाएंगे, तो उसके बाद आप इसको कहीं न कहीं population change करने के बाद इसको control कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों यह बड़ा important है control करना, क्योंकि अगर आप इसको control करते हैं, त तो उसके बाद आप इस समस्या को खतम करोगे, और फिर क्या चायना, या कोई और देश, कोई भी इसको threaten नहीं कर पाएगा, लेकिन बहुत ज़रूरी है, यहां पे population भी आपको उसी के अनुसार बदलना पड़ेगा, तो उसके बाद आप यह कर सकते हैं, दूसरा अगर land stretch है, कितना 25 किलो मिटर, बस 25 किलो मिटर है भारत के border से, और इसको अगर आप देखें, तो यहां पे इतरी पुरा, वैसे ही आप नीचे भी देखें, तो भारत के राज हैं, जहां से आप असानी से, मिजुरम से enter कर सकते हैं, और इसको control कर सकते हैं, तो इसके साथ अगर आ आया गया है, और ethnic minorities को यहां से निकाला गया है, तो ethnic minorities को यहां पे निकाल निकाल के यह किया गया है, और अगर आप देखें, तो बेंगाली population में 50% दिख रही है, उसमें भी Hindu population काफी significant है, 10% है, और यहां पे अगर आप देखें, तो इसी इलाके से, जब East Pakistan का दौर था, तो चकमा हजोंग कम्यूनिटी को बसाया गया था भारत में, यहां से वो छोड़ छोड़ के आये थे, जब उनको परसीक्यूट किया गया था, तो वो सब भारत में रह रहे हैं, तो यह इलाका अगर आप देखें, तो बड़ा आसानी से भारत कभी भी चड़ाई करके control कर सकता दोस्तो अगर आपने इसको control कर लिया, तो आपने North East States को C का access दे दिया, अलाम अलेकुम दोस्तो बंगलादेशी, सारे लोग अप ट्विटर पर ये लिख रहे हैं, कि चिकन नेक हमारा हो गया है, चिकन नेक वो जगह है, जहां पर भारत आकर एक मुरगे की गर्दन की माने दोस्तो बिलकल कमजोर हो जाता है, पतला हो जाता है, आप हिरान हो जाएंगे कि यहां पर जो चुड़ाई है भारत की वो तकरीबन 22 किलो मीटर है, यानि एक तरफ से तो बोटान है और निपाल है और दूसरी तरफ से बंगला देश है, यहां पर 22 किलो मीटर का हलाका आप अगर गारी पे जाएं तो 25 मिनट का यह रास्ता है, एक दम में दूसरा मुलक आ जाएगा और एक दम में तीसरा मुलक आ जाएगा, इतनी कमजोर जगह है और हमेशा से चाइना इस जगह पर नजर बराएं रखा हुआ है, यहां पर उसने निपाल वाले अलाके पर काफी ज हितना रहा है यानि है चाइना इतना क्रीब आर तरफ से आ चुका है, और अбंगल्यदेशी लोग एं लिखे रहे हैं, चिकन नेक अब हमारा हो चुका हेज़ा है तो बाहरत को बन खेंगे भारती तो उन्हें चिकन नेक्स से होकर सेलीगोली कोरिडूर नागालेंग मानीपूर से होकर आना पड़ेगा और फिर वाक़ करते हैं मानीपूर नागालेंग में तो हलात ऐसे हैं कि इंडियन आर्मी वहां पर जाए नहीं सकती कि इसी तरव से दो निपाल की जानब से या फिर बोटान की जानब नेपराण की जानब से олж te बड़े बड़े पहार हैं और यह थे हलका फंडा हुलागा है, बड़े बड़े पहार हैं बर्फ पढ़ती हैं तो वहां पर से आना मुश्कल है लेकिन यहां पर बंगलादेश की जानों से सिधी सड़क जा रही है और सिधी आपको चिकन डेक पर पहुझा देगी इस जगह की हफाज़त भी भारत उसी तरह से कर रहा है यानि बहुत ही ज़ादा स्टॉंग तरीके से यहां पर हर वक्त गश्ट होती रहती है इंडियन इस की इसके लावा इंडियन आर्मी मुझूद है इंडियन थेटर कमांड मुझूद है जिसमें एरफोस और आर्मी मिलकर काम करते हैं क्योंकि उन्हें पता है कि अगर इस जगह को काट दिया गया तो यक दम भारत दो टुकडों में कनवर्ट हो जाएगा साथ सिस्टर कर निगरानी की जाती है और वहां पर बंबारी की जाती है ऐसे हलात होगी है और बंगलादेश के लोग कह रहे हैं कि अब चिकन नेक हमारा है उसके जवाब में बारती कह रहे हैं कि आपकी दो चिकन नेक बनती है उन पर हम कबजा कर लेंगे लेकिन वह नामुम्किन है कि बंगलादेश के किसी चिकन नेक्ट पर जाकर कबजा करें, निज्में में जाता है तो वो भी मन्मानिपूर नगलेंड़ेश से उक्री जा लिखता है, सोने भारत多ज को पाता है , अनक्लादेश खरें से राचाए पारव्दा कबजा है दोस्तों वीडियो के सिले कि वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल को सबस्क्राइब करके गंटी पर भी लाजमी क्लिक किजिएगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए खुदाहफिज